Hello everyone, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अदिति शाह और आज के लेक्चर में हम करने वाले हैं class 12th accounts का चैप्टर नंबर 10 जिसका नाम है issue of debentures. तो हम लोगों ने प्रीवियस लेक्चर में इलस्ट्रेशन 5 तक इलस्ट्रेशंस देखे थे, जहां पे बेसिक हमने जर्नल एंट्रीज क्या होंगी हमने देखा, बहुत ही खुशी भी मनाई कि जो हमारे इशू ऑफ शेयर्स वाले चैप्टर की जर्नल एंट्रीज थी सेम टू सेम वही एंट्रीज हम यहाँ पर भी करने वाले हैं। ठीक है, हमने ये चीज़ का प्रूफ देख लिया और बस क्या करना है, जहां पर शेयर कैपिटल आता था उसकी जगह परसेंटेज ऑफ Debentures लिखना है और जहां पे शेयर एप्लीकेशन शेयर अलॉटमेंट आता था उसकी जगह अब क्या आ जाएगा, डिबेंचर एप्लीकेशन डिबेंचर अलॉटमेंट। आ रहा है समझ में? ठीक है, बाकी सारे कॉन्सेप्ट सेम रहेंगे। ठीक है, बस एक छोटा सा डिस्काउंट वाला जो चीज़ थी वो हमने एडिशनल यहाँ पर सीखी थी। Then हमने देखा था कि over subscription and under subscription बिल्कुल same to same issue of shares की तरह होने वाला है। ठीक है, तो यहाँ पर ओवर सब्सक्रिप्शन में जैसे प्रो राटा अलॉटमेंट वगैरह करते थे या रिफंड करते थे, रिजेक्ट करते थे शेयर एप्लीकेशंस को, बिल्कुल वहाँ उसी तरह से हम डिबेंचर एप्लीकेशंस की भी एप्लीकेशंस को रिजेक्ट करेंगे या मे बी प्रो राटा बेसिस पे अलॉट करेंगे। बिल्कुल सेम टू सेम है। ठीक है, तो बस आपका एक तरीके से समझ लो रिविजन ही हो रहा है। चलो तो इलस्ट्रेशन 6 देखते हैं क्या बोल रहा है। Navlakshmi limited invited applications for 3000 12% debentures of rupees 100 each at a premium of 50 per debenture। ठीक है, तो यहां पर क्या हो रहा है, नवलक्ष्मी ने 3000 Debentures के लिए एप्लीकेशंस बुलवाई, 3000 Debentures इशू किए, कितने, 12%। किस रेट पर, 100 रुपीस की फेस वैल्यू Debentures को हमने प्रीमियम पे 50 रुपए के प्रीमियम पे इशू किया, मतलब 150 पर डिबेंचर इशू किया। Full amount was payable on application. ठीक है, पूरा अमाउंट एक बार में ही एप्लीकेशन पे पेबल है, मतलब यहाँ पे एप्लीकेशन और अलॉटमेंट साथ में ही हो रहा है। ठीक है, applications were received for 4000 debentures. देखो अब यहाँ पर क्या हो रहा है, कंपनी के पास 3000 Debentures ही हैं, लेकिन लोगों ने 4000 Debentures के लिए अप्लाई कर दिया, पब्लिक ने 4000 Debentures के लिए अप्लाई कर दिया। Applications for 1000 debentures were rejected. अब यहाँ पर जो एक्सेस 1000 एप्लीकेशंस आई हैं उनको रिजेक्ट कर दिया गया, उनको वापस घर भेज दिया गया। ठीक है, और उनका जो पैसा था उनको रिफंड कर दिया गया। Debentures were allotted to the remaining applicants. तो 4000 में से जो आखिरी के 1000 आए होंगे उनको हमने घर भेज दिया, बाकी के 3000 को हमने यहाँ पर Debentures अलॉट कर दिए। Pass necessary journal entries for the above transactions in the books of Navlakshmi limited. ठीक है, तो मैं आगे बढ़ने से पहले आप सबसे ये चाहती हूँ कि आप अपने दिमाग में वो शेयर कैपिटल वाली एंट्री को सोचें। ठीक है, तो शेयर कैपिटल वाली एंट्री क्या हो जाएगी, सबसे पहली एंट्री क्या होगी, चलो मुझे जल्दी से बताओ। Bank account debit To share application and allotment account. ठीक है, मैं शॉर्ट में लिख रही हूँ। सबसे पहली एंट्री ये होगी। और कितने अमाउंट से हम लिखते थे, जितना एप्लीकेशंस आई 4000 Debentures के लिए एप्लीकेशंस आई और पर डिबेंचर लोगों ने 150 पे किया, तो टोटल 6 लाख रुपए आपका आ गया। ठीक है, एज एप्लीकेशन। बस अब यही इसी एंट्री में आपको क्या करना है, शेयर को हटा के कर देना है डिबेंचर। देखो चलो फर्स्ट एंट्री देखो, bank account debit to debenture application and allotment account 6 lakh. क्या बात है, ठीक है, हुई खुशी, मन में लड्डू फूटा। चलो अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। इसके बाद हमारी नेक्स्ट एंट्री क्या होगी, चलो सोचो, पैसा मिल गया, अब क्या है, अब अलॉट कर रहे हैं, तो यहां पर क्या होगा, share application and allotment account debit, ठीक है, ये करते थे हम, टू शेयर कैपिटल अकाउंट और यहाँ पे टू सिक्योरिटी प्रीमियम, क्योंकि प्रीमियम पे इशू किया है, और जो रिमेनिंग अमाउंट 1000 एप्लीकेशंस को हम रिजेक्ट कर रहे हैं उनको हम उनका पैसा वापस कर रहे हैं, रिफंड कर रहे हैं, तो टू बैंक अकाउंट। ठीक है, तो share application and allotment account में कितना डेबिट होगा, जितने से हमने क्रेडिट किया था 6 लाख रुपए। ठीक है, शेयर कैपिटल अकाउंट में कितना जाएगा, ध्यान से, हमेशा फेस वैल्यू जाता है, तो 3000 इंटू हंड्रेड, तो ये कितना हो जाएगा, 3 लाख। सिक्योरिटी प्रीमियम में कितना जाएगा, सिक्योरिटी प्रीमियम में 3000 Debentures ही कंपनी अलॉट करी है, तो 3000 Debentures पे 50 रुपए प्रीमियम, that is 1,50,000। अब 1000 एप्लीकेशंस जिनको रिजेक्ट कर रही हैं उन्होंने पर डिबेंचर 150 दिया है, तो 1000 इंटू 150 कितना हो जाएगा, 1.5 लाख। तो ये एंट्री करते थे आप। बस अब यहाँ पर क्या करना है, इसकी जगह आपको शेयर एप्लीकेशन एंड अलॉटमेंट की जगह आपको लिख देना है debenture application and allotment. Share capital की जगह आपको क्या लिख देना है यहाँ पर, हमारे 12% Debentures. ठीक है, सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व अकाउंट यही रहेगा और बैंक अकाउंट यही रहेगा। क्लियर हो गया, बस इतना सा चेंज करना है। आ जाओ, debenture application and allotment account 6 lakh debit to 12% debentures account 3 lakh, to security premium reserve account 1,50,000, to bank account 1,50,000। ठीक है, तो बेसिकली आप रिफंड कर रहे हो। आ गया समझ में? ठीक है, क्लियर हो गया। तो इसीलिए मैं जब आपको शेयर्स वाला चैप्टर पढ़ा रही थी तब मैंने आपको कहा था कि ध्यान से पढ़ना, अगर ये अच्छे से कर लिया तो Debentures वाला चैप्टर अपने आप हो जाएगा।
अब हम लोगों ने देख लिया जब एप्लीकेशन रिजेक्ट करना है तब क्या करते हैं, तो बिल्कुल जैसे share capital issue of shares में सीखा था वही किया। अब इलस्ट्रेशन 7 में देखेंगे जब प्रो राटा अलॉटमेंट होगा, हम किसी को भी मना नहीं करेंगे, ठीक है, किसी का भी दिल नहीं तोड़ेंगे, सबको थोड़ा थोड़ा टुकड़ों में हम डिबेंचर्स बांटेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर इलस्ट्रेशन 7 देखते हैं क्या बोल रहा है। Telecom limited issue 10,000 9% debentures of 100 each. तो यहाँ पर क्या बोल रहे हैं, टेलीकॉम लिमिटेड ने 10,000 डिबेंचर्स इशू किए, कितने, 9% डिबेंचर्स। क्या रेट था, 100 each at a premium of 10%, मतलब 100 रुपए की फेस वैल्यू वाले डिबेंचर्स को 110 रुपए में इशू किया, 10 रुपए के प्रीमियम पे इशू किया। पेबल 25 ऑन एप्लीकेशन, ठीक है, तो 25 रुपए एप्लीकेशन पर लेंगे instalment, 35 rupees on allotment including premium. इसका मतलब क्या हो रहा है, अलॉटमेंट पे 10 रुपए तो प्रीमियम हम पूरा ले रहे हैं और टोटल 35 रुपए का इंस्टॉलमेंट है, मतलब फेस वैल्यू वाला कितना इंस्टॉलमेंट हो जाएगा 25, तो 25 प्लस 10 इंक्लूडिंग प्रीमियम 35 का हमारा अलॉटमेंट का पैसा हो जाएगा। And the balance on first and final call. तो चलो 100 रुपए में से कितना कितना बुलवा लिया एप्लीकेशन अलॉटमेंट पे, 25 25 मतलब 50 रुपए, तो बचा हुआ 50 रुपए जो है फर्स्ट एंड फाइनल कॉल पर बुलवाएंगे, ठीक है। तो ये हमने पूरा बाइफर्केशन देख लिया, लेकिन ट्विस्ट ये है कि एप्लीकेशन हमें मिल गई 15,000 डिबेंचर्स के लिए, तो हमारे पास तो 10,000 रसगुल्ले ही थे, लेकिन खाने वाले आ गए 15,000, ठीक है। लेकिन हम सबको थोड़ा थोड़ा अब हिस्सों में बांट के प्रो राटा बेसिस पे सबको रसगुल्ले खिलाएंगे। तो applications were received for 15,000 debentures, allotment was made on pro rata basis, excess application money was adjusted against amount due on allotment. तो कुछ याद आ रहा है हम क्या करते थे, एक बार मैं जल्दी से रिवाइज करवा देती हूँ। तो बेसिकली वही वाली बात हो गई कि आप किराना खरीदने गए, ठीक है, मैंने जो आपको एग्जाम्पल दिया था, आपने गलती से आपका बिल बना सपोज 1000 रुपये का, लेकिन आपके पास 2000 का नोट है, तो आपने उसको बोला कि आप 2000 दे ले लो, ठीक है, अगली बार जब मैं और किराना लेने आऊँगा तो आप ये एडजस्ट कर लेना। तो बस वही वाली बात है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ, लोगों ने पैसा तो हमें 15,000 डिबेंचर्स के दिए, 15,000 रसगुल्ले के लिए दिए, लेकिन उनको उसके बदले हम उनको 10,000 रसगुल्ले ही खिला रहे हैं। तो हम बोलेंगे कोई बात नहीं, आपकी जो अगली इंस्टॉलमेंट ड्यू होगी ना, उसमें से जो आप एक्सेस अमाउंट हमें दोगे वो हम एडजस्ट कर लेंगे, ठीक है। तो आपका एक्सेस अमाउंट यहाँ पर क्या बोल रहे हैं, अलॉटमेंट से एडजस्ट हो जाएगा। क्लियर हो गया, ठीक है। तो journalise the above transactions in the books of the company and prepare extract of the balance sheet showing securities, premium reserve and debentures. तो यहाँ पर हमें जर्नल एंट्रीज भी करनी है और बैलेंस शीट में दिखाना है इसको किस तरह से आप प्रेजेंट करोगे।
चलो तो इजी करते हैं एक एक करके बिल्कुल शांति से। सबसे पहली एंट्री क्या होगी? सबसे पहली एंट्री होगी कि कंपनी ने दस हज़ार Debentures के लिए पैसे बुलवाए, लेकिन लोगों ने भावनाओं में बहकर पंद्रह हज़ार Debentures के लिए पैसे दे दिए। ठीक है, तो फिफ्टीन थाउजेंड एप्लीकेशंस आ गई और पर डिबेंचर पे पच्चीस रुपये का पैसा आया हमारे पास। तो पहली एंट्री क्या हो जाएगी? Bank account debit to debenture application account. ठीक है, तो फिफ्टीन थाउजेंड इंटू ट्वेंटी फाइव कर लो, कितना हो जाएगा? Three lakh seventy five thousand. तो मैं यहाँ पे लिख देती हूँ पंद्रह हज़ार Debentures के लिए एप्लीकेशंस आई और पच्चीस रुपये पर डिबेंचर पेमेंट हुई। तो इस तरह से bank account debit to debenture application हो गया। ठीक है, नेक्स्ट एंट्री क्या होगी? Debenture application to nine percent debentures. जैसे हम क्या करते थे, share application to share capital. तो डिबेंचर एप्लीकेशन अकाउंट डेबिट कितने से, यहाँ से क्रेडिट किया है हमने थ्री लाख सेवेंटी फाइव से, तो यहाँ पे डेबिट कर देंगे थ्री लाख सेवेंटी फाइव से। टू नाइन परसेंट Debentures, तो जैसे शेयर कैपिटल में हमेशा फेस वैल्यू जाती थी वैसे ही नाइन परसेंट की Debentures का शेयर कैपिटल है बेसिकली, तो ये to nine percent debentures account में हमारा क्या जाएगा, फेस वैल्यू जाएगा। तो कितने Debentures थे एक्चुअली? दस हज़ार Debentures थे। ठीक है, तो हमें दस हज़ार Debentures पे कितना पच्चीस रुपये मिलना चाहिए था, तो टेन थाउजेंड इंटू ट्वेंटी फाइव कितना हो गया ये आपका ढाई लाख रुपए। तो ढाई लाख रुपए, टू लाख फिफ्टी थाउजेंड आपका कहाँ जाएगा, to nine percent debentures account में। और अब एक्सेस अमाउंट कितना बचा, one lakh twenty five thousand जो हमें ज़्यादा मिल गया एप्लीकेशन पे, हमें मिलना चाहिए था ढाई लाख, लेकिन हमें मिल गया three lakh seventy five thousand. तो जो ज़्यादा मिल गया one lakh twenty five thousand उसको हम अगली इंस्टॉलमेंट से एडजस्ट कर लेंगे। आ रहा है समझ में? तो टू Debentures अलॉटमेंट अकाउंट में आप जाके क्रेडिट कर दोगे कि आपको ऑलरेडी अलॉटमेंट का पैसा अभी से मिल गया है वन लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। आ रहा है समझ में? ठीक है, क्लियर हो गया ये वाली एंट्री। चलो अब नेक्स्ट कंपनी क्या करेगी, अलॉटमेंट का पैसा ड्यू करेगी। तो कंपनी तो पूरा टोटल कितना, पच्चीस प्लस दस, twenty five plus ten, thirty five, thirty five rupees ten thousand debentures के लिए ड्यू करेगी। ठीक है, वो हमेशा ड्यू करने की एंट्री तो अपना जो उसके पास Debentures है उतने पे ही करेगी। तो टेन थाउजेंड इंटू थर्टी फाइव, तो debentures allotment account debit three lakh fifty thousand हो जाएगा। टू नाइन परसेंट मैं यहाँ पर लिख देती हूँ दस हज़ार इंटू थर्टी फाइव रुपीज़। ठीक है, तो अलॉटमेंट पे टोटल कंपनी एक्सपेक्ट कर रही है कि उसको ten thousand into thirty five that is three lakh fifty मिलेगा। To nine percent debentures account, यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा, फेस वैल्यू, तो दस हज़ार इंटू पच्चीस रुपये फेस वैल्यू थी। ठीक है, तो कितना हो जाएगा ढाई lakh. To security premium reserve दस रुपये, तो दस हज़ार Debentures पे दस रुपये that is one lakh rupees आपका सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व अकाउंट में चला जाएगा। तो ये तो कंपनी ने बड़ी उम्मीदों के साथ जैसे शेयर अलॉटमेंट की एंट्री बुक करते थे वैसे डिबेंचर अलॉटमेंट की एंट्री इसको बुक कर लिया। आ रहा है समझ में, इतना क्लियर हो गया। ठीक है, अब अब क्या हुआ कहानी में आगे, अब यहाँ पर पैसे मिले तो पैसे कितने मिलेंगे, यहाँ पर अब आप एक चीज़ समझने की कोशिश करो, 3,50,000 कंपनी बुलवा रही है अलॉटमेंट के, लेकिन जो ये 15,000 रसगुल्ले वाले लोग हैं चिल्लाने लगेंगे कि भाई हमने तो आपको पहले ही ज़्यादा पैसा दे दिया है, पहले उसको एडजस्ट तो करो, हमने आपको ऑलरेडी 1,25,000 एक्सेस दे रखा था, तो आप 3,50,000 में से आपको 1,25,000 तो मिल चुका है, तो अब बचा कितना, 2,25,000, उतना आपको मिल जाएगा। तो bank account debit to debenture allotment account 2,25,000 से हो जाएगा। आ रहा है समझ में, क्लियर हो गया इतना? ठीक है, कोई डाउट तो नहीं है? तो ये एंट्रीज हमारी जर्नल एंट्रीज कंप्लीट हो गई यहाँ पर, ठीक है। अभी एक हमारा बस फर्स्ट एंड फाइनल कॉल का बचा हुआ है एंट्री, वो देख लेते हैं। तो हमारी एप्लीकेशन और अलॉटमेंट की जर्नल एंट्रीज यहाँ पर कंप्लीट हुई। अब आ जाते हैं फर्स्ट एंड फाइनल कॉल। तो ये तो बिल्कुल सिंपल है, क्या करेगी कंपनी, अब debentures first and final call account debit to 9% debentures account due करने की एंट्री करेगी। सबसे सबसे पहले 10,000 पे 50 रुपये बुलवाएगी, 10,000 Debentures पे, तो debentures first and final call account debit to 9% debentures 5 lakh, और उतना पैसा मिल भी जाएगा। तो bank account debit to debentures first and final call 5 lakh. कितना इजी है, ठीक है, आ रहा है समझ में? चलो अब आ जाते हैं बैलेंस शीट पर। तो बैलेंस शीट में हमें एक्सट्रैक्ट में दिखाना है इक्विटी लाइबिलिटीज में शेयर होल्डर्स फंड और रिजर्व्स एंड सरप्लस, ठीक है, और यहाँ पर नॉन करेंट लाइबिलिटीज में लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स। तो बेसिकली यहाँ पे शेयर्स की तो बात ही नहीं हो रही है, यहाँ पे सारे Debentures की बात हो रही है। और यहाँ पर हम अज्यूम करके चलेंगे, क्योंकि कुछ दिया नहीं है क्वेश्चन में, कि जो Debentures हैं इनको हमें रीपे करना है आफ्टर 12 मंथ्स, मोर देन 12 मंथ्स का इनका मैच्योरिटी पीरियड है, ठीक है, क्लियर हो गया इतना। तो यहाँ पर लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स में दिखाएंगे, इसलिए करंट लाइबिलिटीज में नहीं दिखाएंगे, नॉन करंट लाइबिलिटीज में एज लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स दिखाएंगे। चलो, तो टोटल आपका कितना आ जाएगा, एक बार नोट्स टू Accounts देख लो। तो हमारा सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व कितना था, 10,000 Debentures पे हमें 10 रुपये जो मिले सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व के, 1 लाख रुपीज़ आपका हो जाएगा। और लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स में आपका क्या आ जाएगा, 10,000, 9% Debentures ऑफ 100 ईच, तो फेस वैल्यू से आप कितना दिखा दोगे, 10 लाख। आ रहा है समझ में? चलो, तो बस यही आप यहाँ पर बैलेंस शीट में दिखा दो कि रिजर्व्स एंड सरप्लस में 1 lakh and long term borrowings में 10 लाख। क्लियर हो गया? देख लो एक बार इस क्वेश्चन में अगर कोई भी डाउट हो। और यहाँ पे स्टार मार्क करके उन्होंने वही लिखा है कि debentures are shown as long term borrowings because the question does, does not specify the redemption date, thus it is assumed that they are due for redemption after 12 months and also after the period of open, operating cycle from the date of balance sheet. ठीक है, तो यही बोल रहे हैं कि हम उसको लॉन्ग टर्म ही अज्यूम कर रहे हैं। चलिए एक क्वेश्चन और देखते हैं। ठीक है, अब इसमें आपके बिल्कुल कॉन्सेप्ट सारे क्लियर हो जाएंगे, इनफैक्ट आपको रिवीजन भी हो जाएगा आपने जो पढ़ा था उसका। तो इलस्ट्रेशन नंबर 8 देख रहे हैं, Savoy limited invited applications for 4000 debentures of 100 each issued at a premium of 20%। ठीक है, तो सेवॉय लिमिटेड ने 4000 Debentures के लिए एप्लीकेशंस इनवाइट की, ठीक है। फेस वैल्यू थी सौ रुपये ईच डिबेंचर, लेकिन उसको इशू किया है एट प्रीमियम ट्वेंटी परसेंट के, मतलब एक सौ बीस रुपये का एक डिबेंचर इशू कर रहे हैं। एप्लीकेशंस लेकिन कितने के लिए आ गई, सिक्स थाउजेंड के लिए आ गई। तो एप्लीकेशन छः हज़ार डिबेंचर्स के लिए रिसीव हो गई and it was decided to deal with the same as follows, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या बोला है, इस छः हज़ार में बारह सौ डिबेंचर्स को तो हम रिजेक्ट कर देंगे, उनको वापस घर भेज देंगे और जो भी अमाउंट होगा उनको रिफंड कर देंगे। To give full allotment to applicants for four hundred debentures, तो जो पहले चार सौ डिबेंचर्स के लिए एप्लीकेशंस आई होंगी उनके लिए पूरा चार सौ डिबेंचर्स अलॉट करेंगे, मतलब वन इस टू वन यहाँ पर प्रोराटा का रेशियो रहेगा, जितना मांगा उतना मिला, ठीक है। बाकी के जो रिमेनिंग डिबेंचर्स होंगे उनको प्रोराटा बेसिस पे अलॉटमेंट किया जाएगा। To utilise excess application money in part payment of allotment money, तो जो भी एप्लीकेशन मनी पे एक्सेस मनी होगा उसको हम एडजस्ट कहाँ करेंगे, अगली instalment that is allotment money से। Journalise the above transactions including cash transactions if issue price is payable along with the application, ठीक है। तो एक केस बोल रहे हैं अगर इशू प्राइस जो है वो अलॉन्ग विद एप्लीकेशन ही पे हो रहा है, मतलब यहाँ पर कोई इंस्टॉलमेंट का सिस्टम नहीं चल रहा है, पूरा एक साथ इकट्ठा बुलवा रहे हैं, ठीक है, एक इंस्टॉलमेंट में लमसम बुलवा रहे हैं। बी केस क्या बोल रहा है, issue price is payable in instalments, application पे बीस रुपए, अलॉटमेंट पे पचास रुपए including premium and balance on first and final call. तो यहाँ पर देख लेते हैं इसका बाइफर्केशन। सौ रुपए की फेस वैल्यू थी प्लस बीस रुपए का प्रीमियम है, तो यहाँ पर ट्वेंटी रुपीज़ एप्लीकेशन पे बोल रहे हैं, अलॉटमेंट पे पचास रुपये इंक्लूडिंग प्रीमियम, तो बीस रुपये तो प्रीमियम का ही हो गया, बचा कितना तीस रुपये, ये आपका हो जाएगा अलॉटमेंट का। और balance on first and final call, तो ये कितना हो गया फिफ्टी रुपीज़, तो हंड्रेड में से फिफ्टी बुलवा लिया, फिफ्टी आपका हो जाएगा फर्स्ट एंड फाइनल कॉल का। तो ये आपको सेकेंड केस में बाइफर्केशन दिया है। तो फर्स्ट केस तो बड़ा ईजी है, ठीक है, इसमें जो है इकट्ठा पैसा बुलवाना है। तो कंपनी ने चार हज़ार डिबेंचर्स पे एक सौ बीस रुपये के हिसाब से पर डिबेंचर बुलवाया, लेकिन कंपनी को एप्लीकेशंस कितनी मिल गई, छः हज़ार डिबेंचर्स पे। तो पहली एंट्री क्या हो जाएगी, जो पैसा मिलने की एंट्री होगी, bank account debit to debenture application and allotment account, ठीक है, तो यहीं पर हो रहा है। तो सिक्स थाउजेंड इंटू क्या कर देंगे, यहाँ पर कर देंगे हम सिक्स थाउजेंड डिबेंचर्स के लिए अप्लाई किया और वन ट्वेंटी पर डिबेंचर पे किया, ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा आपका सेवन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। क्लियर हो गया इतना। तो bank account debit to debenture application and allotment account, ये कब कर रहे हैं, ए केस में जब issue price is payable along with the application. इसके बाद क्या होगा, नेक्स्ट एंट्री हम क्या करते थे, share application to share capital to security premium और जो भी रिफंड कर रहे हैं टू बैंक अकाउंट। तो यहाँ पर अगली इंस्टॉलमेंट तो कुछ है ही नहीं एडजस्ट करने के लिए, तो जो भी है यही है, ठीक है। तो यहाँ पर सेवन लाख ट्वेंटी थाउजेंड आपका क्या हो जाएगा, debit debenture application and allotment account debit to percentage of debenture नहीं दिया तो हम सीधे लिख रहे हैं to dash percent debentures account. इसमें आपका कितना आ जाएगा, कंपनी के पास चार हज़ार Debentures थे इशू करने के लिए, ठीक है, और कितने face value, hundred face value वाले, तो ये कितना हो जाएगा चार lakh. Security premium reserve account में कितना होगा, फोर थाउजेंड Debentures पर बीस रुपये का प्रीमियम, तो ये कितना हो जाएगा अस्सी हज़ार। अब बाकी जो भी बचा, अगली तो कोई इंस्टॉलमेंट है नहीं जिससे हमें एडजस्ट करना है एक्सेस अमाउंट, वो पूरा का पूरा क्या कर देंगे, रिफंड कर देंगे। तो सेवन लाख ट्वेंटी में से चार लाख डिबेंचर अकाउंट में चला गया, अस्सी हज़ार सिक्योरिटी प्रीमियम में चला गया, एक्सेस अमाउंट टू लाख फोर्टी थाउजेंड जो था उसको हमने रिफंड कर दिया टू बैंक अकाउंट। ये हो गई आपकी फर्स्ट केस वाली एंट्रीज। क्लियर हो गया इतना? चलो आगे बढ़ रहे हैं। Then हमारा केस नंबर बी, जब इशू प्राइस को इंस्टॉलमेंट्स में हम लेने वाले हैं, ठीक है, तो फर्स्ट इंस्टॉलमेंट आएगी यहाँ पर, फर्स्ट इंस्टॉलमेंट बीस रुपए एप्लीकेशन मनी, ठीक है, कितने Debentures पे लोगों ने अप्लाई किया, छः हज़ार Debentures, तो सिक्स थाउजेंड Debentures इंटू ट्वेंटी, तो bank account debit to debenture application six thousand पे बीस रुपये पे किया लोगों ने, तो कितना हो गया वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, तो bank account debit to debenture application account हो गया। नेक्स्ट एंट्री क्या होगी, debenture application account debit to percentage of debentures account, ठीक है, तो यहाँ पर डिबेंचर एप्लीकेशन अकाउंट डेबिट तो होगा वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड से, but to percentage debenture account में फेस वैल्यू जाएगी। तो चार हज़ार Debentures थे कंपनी के पास एक्चुअली जो इशू किए थे, मल्टीप्लाइड बाय फेस वैल्यू कितनी है एप्लीकेशन की, बीस रुपये ही है, तो इसके हिसाब से अस्सी हज़ार ही मिलना चाहिए था। आ रहा है समझ में? इतना क्लियर हो गया। अब यहाँ पर आपको क्लियरली बोला है, हम लोग यहाँ पे वर्किंग ना करके डायरेक्टली निकाल सकते हैं, हमें क्लियरली बोला गया कि बारह सौ Debentures पे तो टोटल रिफ्यूज़ करना है, रिजेक्ट करना है। तो यहाँ पर क्या कर देंगे हम लोग, आप ये निकाल सकते हो डायरेक्टली, यहाँ पे ट्वेल्व हंड्रेड Debentures को हम रिजेक्ट कर रहे हैं और उन पे उनसे कितना पैसा मिल चुका है, बीस रुपये मिल चुका है, तो ट्वेल्व हंड्रेड इंटू ट्वेंटी कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फोर थाउजेंड आप टू बैंक अकाउंट कर दोगे, रिमेनिंग आप डिबेंचर अलॉटमेंट अकाउंट में डाल दोगे, ठीक है, आगे वाली इंस्टॉलमेंट एडजस्ट करने के लिए, ठीक है, तो जो भी एक्सेस अमाउंट हमें मिला है वो हम आगे इंस्टॉलमेंट में एडजस्ट करने वाले हैं। तो हम लोग टू Debentures अलॉटमेंट अकाउंट में कितना ट्रांसफर कर देंगे, सिक्सटीन थाउजेंड एक्सेस अमाउंट एडजस्ट करने के लिए। आप चाहो तो उसको अलग तरीके से निकाल सकते हो, वो मैं आपको करके दिखा देती हूँ, ठीक है, जिससे आपको थोड़ा कॉन्सेप्ट वापस अपना रिवाइज हो जाएगा। तो बेसिकली क्या हो रहा है, छः हज़ार के लिए एप्लीकेशंस आ गई हैं टोटल, इसमें से क्या कर रहे हैं, ट्वेल्व हंड्रेड एप्लीकेशंस को हम रिजेक्ट कर रहे हैं, ठीक है, फर्स्ट फोर हंड्रेड जो आई हैं उनको हम फोर हंड्रेड अलॉट कर रहे हैं। अब यहाँ पर उसके बाद कितनी बची, छः हज़ार में से बारह सौ तो आपने रिजेक्ट कर दी, माइनस चार सौ को आपने फुल अलॉटमेंट कर दिया, तो बची कितनी, फोर्टी फोर हंड्रेड एप्लीकेशंस, ठीक है। और कंपनी के पास कितने Debentures थे, कितने रसगुल्ले थे खिलाने के लिए, चार हज़ार, उसमें से चार सौ खिला चुके हो, तो अब कितने बचे, थर्टी सिक्स हंड्रेड।
तो मतलब 4400 एप्लीकेंट्स को 3600 Debentures अलॉट हुए हैं। यहाँ पे प्रो राटा अलॉटमेंट हुआ है। ठीक है, आपको याद होगा हम कैसे निकालते थे, ध्यान से देखो। यहाँ पर एप्लीकेशन में एप्लीकेशन में कितना अमाउंट मिला है, 4400 Debentures पर टोटल 20 रुपीज़ मिला है, मतलब कितना हो गया 88,000। लेकिन हमारा एप्लीकेशन अमाउंट ड्यू कितना होना चाहिए था एक्चुअल में, 3600 ही दे रहे हैं हम उनको खाने के लिए रसगुल्ले, तो 3600 के रसगुल्ले के ही पैसे देने चाहिए थे इनको। तो 3600 इंटू ट्वेंटी कर लो, कितना हो गया 72,000। तो इन लोगों को पैसे देने चाहिए था 72,000, लेकिन इन्होंने कितने दे दिए 88,000, मतलब कितना एक्सेस दे दिया 16,000। तो 16,000 जो है ये हम next instalment that is allotment वाली इंस्टॉलमेंट से एडजस्ट कर लेंगे। तो इसीलिए देखो यहाँ पर 16,000 जो आ रहा है ना, ये अब आपको समझ में आ जाएगा कैसे आया है। To debentures allotment 16,000। Clear हो गया। चलो अब नेक्स्ट क्या होगा, अब कंपनी एप्लीकेशन वाला पूरा पार्ट हो चुका है, अब कंपनी अलॉटमेंट की इंस्टॉलमेंट ड्यू करेगी। तो चलो सबसे पहले ड्यू की एंट्री करते हैं। तीस रुपये फेस वैल्यू और बीस रुपये प्रीमियम है, तो टोटल पचास रुपये अलॉटमेंट पे बुलवा रही है। कितने Debentures के लिए, चार हज़ार Debentures एक्चुअली हैं कंपनी के पास। तो फोर थाउजेंड Debentures अलॉट करने के लिए Debentures अलॉटमेंट अकाउंट डेबिट करेगी फोर थाउजेंड इंटू फिफ्टी, तो ये कितना हो जाएगा डिबेंचर अलॉटमेंट अकाउंट डेबिट दो लाख। तो कंपनी एक्सपेक्ट कर रही है उसको अलॉटमेंट पे टोटल दो लाख मिलने चाहिए, जिसमें से to dash percentage debentures account में कितना चला जाएगा फेस वैल्यू, तो four thousand into thirty that is one lakh twenty thousand आपका फेस वैल्यू का अमाउंट है। एंड चार हज़ार Debentures पे बीस रुपये का प्रीमियम मिलेगा, तो वो सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व अकाउंट में चला जाएगा, दैट इज अस्सी हज़ार। क्लियर हो रहा है? ठीक है, मैं जानबूझ के बाइफर्केशन लिख रही हूँ ताकि आपको समझ में आए कि वैल्यूज कैसे आ रही हैं। क्लियर है? चलो इसके बाद क्या होगा, अब ध्यान से, यहाँ पर कंपनी एक्सपेक्ट कर रही है कि उसको दो लाख अलॉटमेंट पे मिलेगा, लेकिन ये लोग चिल्लाएंगे प्रोराटा वाले लोग क्या बोलेंगे, अरे भाई आपको ऑलरेडी सोलह हज़ार पहले दे चुके हैं, तो दो लाख में से सोलह हज़ार हम आपको ऑलरेडी दे चुके हैं, तो अब आपको बचे हुए पैसे देंगे। तो यहाँ पर दो लाख कंपनी ने मंगवाए थे, उसमें से सिक्सटीन थाउजेंड ऑलरेडी पे हो चुका है, तो अब कितना पे हो जाएगा वन लाख एटी फोर थाउजेंड। तो bank account debit to debenture allotment account आपका कितना हो जाएगा one lakh eighty four thousand. Clear हो गया? ठीक है, बस यही एक इंपॉर्टेंट हिस्सा था। अब बस ये तो आप इजीली कर लोगे। First and final call due किया, अब कंपनी चार हज़ार Debentures पे पचास रुपए से first and final call due करेगी, तो debenture first and final call account debit to dash percentage debentures, तो कितना हो जाएगा दो लाख, चार हज़ार Debentures पे पचास रुपये का इंस्टॉलमेंट, ठीक है, और उतना पैसा मिल जाएगा। तो bank account debit to debenture first and final call account.
ठीक है, तो 4000 Debentures पे 50 रुपए मिल जाएंगे। क्लियर हो गया? जल्दी से देख लो, इस क्वेश्चन में आपको कोई डाउट हो तो पूछ लो। प्रो राटा समझ में आ रहा है? जैसे हम लोग इशू ऑफ शेयर्स में प्रो राटा करते थे, बिल्कुल same to same issue of debentures में भी करना है। चलिए, तो हम लोगों ने आज 3 इलस्ट्रेशंस देख लिए जो आपके ओवर सब्सक्रिप्शन वाले केस पर बेस्ड थे। I hope आपको अच्छे से समझ में आ गया है कि रिजेक्ट करते हैं एप्लीकेशंस तब क्या होगा, जब प्रो राटा होगा तब क्या होगा, और जब दोनों का कॉम्बिनेशन होगा तब कैसे करेंगे। ठीक है, चलिए तो आज के लिए इतना ही। बाकी के जो भी कॉन्सेप्ट्स और क्वेश्चंस हैं वो करेंगे आने वाले अगले लेक्चर्स में। तो जल्दी मिलते हैं ब्रेक के बाद, देखते रहिए magnet brains. तब तक के लिए गुड बाय।